हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है पैसा। मालती जी ने अपने बेटे अमन को कभी भी पिता की कमी महसूस नहीं होने दी थी। विधवा पेंशन और कॉलोनी के कुछ बच्चों को संगीत सिखाकर किसी तरह उन्होंने उसे इंजीनियरिंग करवाया था। अमन भी होनहार था, पढ़ाई हो चाहे संगीत, वो हमेशा प्रथम आता था। वह हर संभव माँ की मदद भी करता था। उसने कभी भी माँ से कोई बेफजूली की मांग नहीं की थी। वह अपने घर की परिस्थितियों को बखूबी समझता था। दो महीने पहले ही बंगलोर की एक कंपनी में उसे नौकरी मिली थी और वो मालती जी को अपने साथ बंगलोर ले जाने आया था। अमन ने नौकरी मिलने की खुशी में अपने दो दोस्तों को घर पर खाने पर बुलाया। मालती जी भी बहुत खुश थीं। उन्हें इतने सालों की अपनी मेहनत सफल होते दिख रही थी। मालती जी ने अमन को बाजार से कुछ सब्जी लाने को कहा और वह पास के ही मंदिर चली गईं। अमन बाजार गया और टिंडा, गोभी, मटर, टमाटर जैसे उसको दोस्तों को जो भी सब्जी पसंद थी ले आया। मालती जी ने जब सब्जियां देखी तो अमन से कहा, बेटा इतनी महंगी टमाटर और टिंडा लाने की क्या ज़रूरत थी, इनके बगैर भी तो बहुत अच्छी सब्जी बन जाती। उसने कहा, तुम भी माँ, अब तो दाम देखकर सामान खरीदना छोड़ दो, अब मैं कमाने लगा हूँ। दोस्तों को क्या ऐसे ही दाल रोटी खिलाऊंगा, वो भी क्या कहेंगे, और सब्जी मैंने तुम्हारे पैसे से नहीं खरीदा है माँ। अमन का जवाब सुन के मालती जी को अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ। उन्हें समझ नहीं आ रहा था उनकी परवरिश में कहाँ कमी रह गई थी। उन्होंने अमन के दोस्तों को बहुत ही अच्छा खाना बनाकर खिलाया। जब सब विदा हो गए तो मालती जी ने अमन से कहा कि बेटा मैं तुम्हारे साथ बंगलौर नहीं आऊँगी, मेरी टिकट कैंसिल करा दे, जो भी तेरा नुकसान होगा मैं चुका दूंगी। अमन बोला, माँ आप अब तक सब्जी को लेकर नाराज़ हो और ये तेरा मेरा क्या लगा रखा है। मालती जी बोली, बेटा बात सब्जियों की नहीं उसूलों की है। पैसा वहाँ खर्च करो जहाँ ज़रूरत हो। लोगों को दिखाने और उन्हें खुश करने के लिए किया गया खर्च कोई काम नहीं आता। और ये बात मैं तुझे सिखा नहीं सकी। मुझे लगता है अब अगर मैं तेरे साथ रही तो हम पास रहते हुए भी दूर हो जाएंगे। उससे बेहतर है हम दूर रहकर ही पास रहें। अमन को अपनी गलती का एहसास हो गया था। वह अच्छी तरह जानता था अब वह कुछ भी कहे माँ अपना फैसला बदलने वाली नहीं थी, क्योंकि बात सब्जियों की नहीं उसूलों की थी। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।